तो गाइस लास्ट दो तीन दिन से हमारी मार्केट हमको ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों के दिमाग में काफ़ी सारे ख्याल आ चुके होंगे कि भाई क्या मार्केट में यहाँ से अब ट्रेंड आपका रिवर्स होने वाला है या फिर क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपके सारे के सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि हमारी मार्केट में कल के लिए क्या प्लानिंग होनी चाहिए और आज जो भी इसके अंदर के मोमेंटम हुए उनके पीछे के लॉजिक क्या क्या थे। सो, सबसे पहले दोस्तों मैं आपको लोगों को यहाँ पे लेके आया हूँ वन डे के टाइम फ्रेम पे। आप यहाँ पे मेरे से एक बात देखो कि मार्केट में होता क्या है। हमारी मार्केट में पचास हज़ार चार सौ का लेवल एक बहुत ही बेहतरीन सपोर्ट जोन बन के आता है। वैसे कि मार्केट में ऑलरेडी अच्छा सपोर्ट जोन था क्योंकि यहीं से मार्केट में बुलिश का मोमेंटम स्टार्ट हुआ था, फिर यहाँ से मार्केट में बुलिश मोमेंटम आया था, फिर दोबारा से यहाँ से बायर्स ने मार्केट को संभाल के रखा हुआ है। अब मार्केट में जो सेलिंग का मोमेंटम कंटिन्यू था उसको यहाँ पे मार्केट ट्रैप करते हुए हमारी मार्केट में यहाँ पे तीन दिन से कंटिन्यू बाइंग का मोमेंटम आ रहा है। पर फिलहाल देखने वाली बात क्या है, कल के दिन में मार्केट में एक पॉज कैंडल यहाँ पे देखने के लिए एक्सपेक्टेड हूँ कि हमारा मार्केट यहाँ पे अपने एक बहुत ही मस्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के के पास आके पहुंचा हुआ है और जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा हमारा लेवल कौन सा है। गाइस आप साफ साफ देखो यहाँ पे कि हमारी मार्केट ने यहाँ पे कितने टाइम तक हमारी मार्केट ने यहाँ पे रिजेक्शंस खाए हैं। पहली बार में यहाँ से ब्रेकआउट दे नहीं पाई मार्केट को, फिर नीचे आना पड़ा, यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके फिर उन्होंने यहाँ से ब्रेकआउट देके फिर हमारी मार्केट में ऊपर की साइड का एक मोमेंटम ये आया था, ठीक है। और अभी हमारी मार्केट यहाँ पे साइडवेज जा रही है, ठीक है। अब देखने वाली बात गाइस ये है, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब करो, और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक नहीं करा है मेरी वीडियो को लाइक करो। लास्ट वीडियो मैंने आप लोगों से ये डिस्कस करा था कि हमारी मार्केट में एक इनसाइड कैंडल बनी हुई है, यहाँ पे आके इनसाइड कैंडल ऊपर की साइड ब्रेक करती है तो यह जो हमारा टारगेट बन सकता है एज वी एक्सपेक्टेड हमको देखने के लिए मिला हुआ है। कल का दिन मैं मार्केट में यहाँ पे हल्का सा बियरिश एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि नीचे आके मार्केट फिर हमारा यहाँ से ब्रेकआउट देके जाएगा तो एक बहुत ही अच्छा हमको ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा। और अगर हमारा मार्केट डायरेक्टली हमको यहाँ से एक ब्रेकआउट दिखाएगा तो फिर हमारा मार्केट यहाँ पे एक ट्रैप बनाने की भी कोशिश करेगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे लेके जाता हूँ अपने एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ जाके चेक करना कि मार्केट में एक्चुअल में चल क्या रहा है। हमारा मार्केट यहाँ से कंटिन्यू ऊपर की साइड जा रहा है और हमारी मार्केट ने यहाँ पे एक बेस बनाना पसंद किया है, अच्छी बात है, ठीक है। अब हमारी मार्केट में यहाँ पे इक्यावन हज़ार से लेके सात सौ पॉइंट की एक रेंज है। अब इसके अंदर हमने कैसे प्लान करना है मैं आपको बहुत सिंपल से तरीके से बताऊंगा मार्केट के अंदर। तो ये एक जोन है, ठीक है। अगर हमारा मार्केट यहाँ पे इस रेंज के बीच में कहीं पे भी ओपन होता है, ठीक है, अगर हमारा मार्केट यहाँ पे इस रेंज के बीच में कहीं पे भी ओपन होता है और इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की साइड निकलता है, आपने कॉल में एंट्री मारनी है। 52 का लेवल आपका बनेगा पहला टारगेट और 52,400 का लेवल आपका बनेगा दूसरा टारगेट। अगर हमारा मार्केट यहाँ से इस लेवल को ब्रेक करके नीचे की साइड आता है, पुट में एंट्री प्लान करनी है, 51 का लेवल बनेगा हमारा पहला टारगेट, इसके भी नीचे निकलता है तो 55, हाँ, फिफ्टी, फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल हमारा यहाँ बनेगा नीचे में दूसरा टारगेट। और अगर हमारा मार्केट इस रेंज में ओपन होकर इसी रेंज को यहाँ पे ट्रेड करना चाहता है, इसी रेंज को ट्रेड करता है, तो हम लोग यहाँ पे छोटे मोटे स्कैल्पिंग के सेटअप देखेंगे और हम यहाँ पे बड़े मोमेंटम की प्लानिंग सब तभी करेंगे जब हमारा मार्केट यहाँ से ब्रेक करके ऊपर की साइड जाए, क्योंकि यहीं से मार्केट में बीयरिश मोमेंटम स्टार्ट हुआ था, फिर मार्केट यहाँ तक आया है, फिर मार्केट अब यहाँ पहुंचा हुआ है। देखने वाली बात यह है, यहाँ से मार्क करूँ तो हमारा BANKNIFTY यहाँ पे एक घंटे के टाइम फ्रेम पे ट्रेंड लाइन भी फॉलो कर रहा है। आप लोग चाहो तो ट्रेंड लाइन को यहाँ पे मार्क करके रख सकते हो, जो कि आपके लिए बहुत जरूरी हो जाती है मार्क करना, ठीक है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे। गाइस आज के दिन हमारी मार्केट में बहुत ही डाइसी ओपनिंग इसकी होती है। हमारा मार्केट आज के दिन में यहाँ पर ओपन होता है, यही मार्केट में बेस बनता है, क्योंकि कल यह लेवल हमारी मार्केट में फिफ्टी वन थाउजेंड का level, psychological number, round number अच्छा यहाँ पे रिएक्ट हुआ। उसके बाद हमारा मार्केट यहाँ पे पहले ही टिक को लगाने के बाद कंटिन्यू हमारी मार्केट ने यहाँ पे ऊपर की साइड के मोमेंटम देने की कोशिश करी है। मार्केट हमारे यहाँ से कंटिन्यू ऊपर गया ही गया। अब एक रेंज बना के आपको और देता हूँ, ये एक रेंज आपके सामने आ गई, ठीक है। स्कैल्पिंग के लिए रेंज हमारी ये है कि अगर हमारा मार्केट यहाँ से 700 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर की साइड निकलता है, आपको पता है क्या करना है, कॉल में एंट्री मारनी है, 52 के लेवल को पहला टारगेट लेना है। अगर इसको ब्रेक करके निकलता है, पुट में एंट्री मारनी है, पहला टारगेट ये पॉइंट बनेगा, दूसरा टारगेट आपका यहाँ बनेगा 200 का लेवल, और फिर 51 का लेवल हमारे इसमें नीचे के टारगेट बनेंगे, ठीक है। और अगर मार्केट इस रेंज में, हो सकता है कि हमारा मार्केट कल को हमको इस रेंज के अंदर घूमता हुआ दिखाई दे, हो सकता है एज वी एक्सपेक्टेड, जैसे मार्केट के हालात है, कल मुझे यहाँ पे एक साइडवेज डे देखने के लिए मिलने वाला है, भले ही कल निफ्टी का एक्सपायरी हो। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी के बारे में, कि निफ्टी फिफ्टी में हमारी क्या प्लानिंग होनी चाहिए और हम लोग यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में एक्सपायरी को लेके कल हम इसको कैसे ट्रेड कर सकते हैं। सो, जो चीज़ हमारी बैंक निफ्टी में बनी है सेम हमारी निफ्टी में बनी है। निफ्टी ने भी एक पॉज कैंडल हमको देखने को मिली हुई है। हमारी मार्केट में जो बीयरिश मोमेंटम चालू था उस बीयरिश मोमेंटम को मार्केट में यहाँ पे आके स्टॉप लगाया। अब हमारा मार्केट यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के नीचे हमको क्लोजिंग देखने के लिए मिली हुई है। हालांकि आसपास ये प्लानिंग हमारी क्या होनी चाहिए, प्लानिंग गाइस हमारी बहुत सिंपल प्लानिंग हमारी यहाँ से होने वाली है। एक रेंज आप यहाँ पे कंटिन्यू मार्क करो कि हमारी निफ्टी ने कंटिन्यू दो दिन से इसी लेवल से रिजेक्शन खाया है। अब हमारी निफ्टी अगर कल के दिन में यहाँ से इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की साइड निकलती है तो मुझे यहाँ पे टारगेट ये वाला पॉइंट देखने के लिए मिलेगा, और अगर ये इसी रेंज को यहीं से इस लो को ब्रेक करके नीचे की साइड आती है तो टारगेट हमारा यहाँ पे ये वाला पॉइंट भी बन सकता है। और यहाँ से मार्केट में अच्छी रिकवरीज होती हैं, तो आप लोगों ने यहाँ पे इस पॉइंट को अपने ध्यान में बैठा के बैठना ही बैठना है। इसके बाद अभी मैं आपको लेके चलूंगा एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहां आप चेक करना कि मार्केट में आपने करना क्या है। देखो हमारी निफ्टी फिफ्टी यहाँ पे एक बहुत ही छोटी रेंज के अंदर ट्रेड हो रही है, बहुत ही छोटी रेंज के अंदर है। आ, मैं इस पॉइंट को उठा के यहाँ से यहाँ ले आऊंगा, हमारे लिए जरूरी हो जाता है। एक पॉइंट हमारा बनेगा यहाँ से कि ये वाला जो पॉइंट है। अब छोटी सी हमको यहाँ पे एक रेंज मिलती है और इसी रेंज के अंदर में हमारा साइकोलॉजिकल नंबर ही बैठा हुआ है। अब रेंज हमारी कितने पॉइंट की होती है, सिर्फ सिक्सटी नाइन पॉइंट की हमारी ये रेंज है। अगर हमारा निफ्टी फिफ्टी इस रेंज में कहीं पे भी ओपन होता है और इस रेंज को ब्रेक करके ऊपर की साइड निकलता है, कॉल में एंट्री मारनी है, वन ट्वेंटी का लेवल पहला टारगेट है आपका, और यहाँ पे टू फोर्टी का लेवल आपका यहाँ पे दूसरा टारगेट है।
अगर हमारा निफ्टी फिफ्टी इस रेंज को ब्रेक करके नीचे की साइड निकलता है, पुट में एंट्री मारनी है। पहला टारगेट 880 का लेवल है, दूसरा टारगेट हमारे यहाँ पे 800 का लेवल है, ठीक है। आपको अच्छी प्लानिंग है। एक चीज़ अगर आप लोग यहाँ पे देखना चाहो तो निफ्टी फिफ्टी में एक घंटे के टाइम फ्रेम पे ट्रेंड लाइन फॉलो हो रहा है, आ, जो कि अगर मैं यहाँ पे आपके लिए मार्क कर देता हूँ, हालांकि वो ट्रेंड लाइन हमारा गया यहाँ से ये फॉलो हो रहा है। अब यहाँ पे ट्रेंड लाइन फॉलो कर रहा है हमारा निफ्टी फिफ्टी, देखते हैं कि क्या बनता है क्या नहीं बन पाएगा। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चल के आपको कुछ लेवल्स निकाल के दे देता हूँ जो कि हमारे काम के होने वाले हैं। ये ट्रेंड लाइन मैं आपके सामने मार्क करके कहाँ से लेके आया हूँ आपको पता है, एक घंटे के टाइम फ्रेम से ट्रेंड लाइन मार्क हो क्या हुआ है और कंप्लीटली बहुत ही प्यारे तरीके से हमारा ट्रेंड लाइन फॉलो हो रहा है। देखने वाली बात गाइस हमारी यहाँ से यही बनती है कि मार्केट अगर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की साइड निकलता है तो पहला टारगेट हमारा ये बनेगा और दूसरा टारगेट हमारे यहाँ पे ये बनेगा। मार्केट इस लेवल को ब्रेक करके नीचे की साइड निकलता है, पहला टारगेट यहाँ पे 900 का लेवल बनेगा ऑन 15 मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से आपको बता रहा हूँ। उसके भी नीचे निकलता है तो टारगेट हमारा ये बनेगा। सबसे बेस्ट सिनेरियो आपके लिए क्या होगा कि हमारा मार्केट यहाँ पे 12 बजे तक इस रेंज में यहाँ पे घूमता रहे। 12 बजे के बाद हमारा मार्केट या तो यहाँ से इस रेंज को ब्रेक करके ऊपर की साइड निकले या फिर इसको ब्रेक करके नीचे की साइड निकले। ऊपर की साइड जाएगा तो हमारी यहाँ पे जीरो टू हीरो कॉल में बनेगी और अगर हमारा मार्केट नीचे की साइड आएगा तो जीरो टू हीरो हमारे यहाँ पे पुट में बनेगी और साइड में जाएगा तो हम लोग यहाँ पे मार्केट में साइड वेज एक्सपायरी के लिए प्लान करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली किसी वीडियो में बहुत अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड जय श्री राम दोस्तों।